ये जो बीस तीस IC जो हीट होती है, ये बीस तीस IC कितने टेम्परेचर तक हीट होने के बाद खराब हो जाती है और कितने टेम्परेचर तक ये हमारा सही से काम करती है, ये भी जानकारी आज आप इस वीडियो के अंदर देने वाला हूं। दोस्तों अगर आपने इस वीडियो को आखिर तक देख लिया तो आप किसी भी होम थिएटर को चुटकियों में रिपेयर कर पाओगे जिसके अंदर TDA2030 number का IC लगे हुए हो, क्योंकि इस वीडियो के अंदर TDA2030 IC का जितने भी पिन्स होते हैं सारे पिन्स का एक एक जानकारी आपको डिटेल में देने वाला हूं, जिसको जानने के बाद आपको बहुत ही आसानी हो जाएंगे किसी भी होम थिएटर का सर्किट को रिपेयर करने में। देखिए जितने भी हमारे मार्केट में होम थिएटर्स मिलते हैं उनके अंदर सबसे ज़्यादा TDA2030 number का ही IC लगे होते हैं। अगर मार्केट में कोई भी होम थिएटर खरीदने जाओगे तो 10 में से 9 से 8 आपको 20-30 वाला IC ही देखने को मिलेंगे होम थिएटर्स के अंदर। मेरे हाथ में ये जो सर्किट देख रहे होंगे ये two in one home theatre का एक बोर्ड है और यही वाला बोर्ड सबसे ज्यादा two in one home theatre के अंदर लगाया जाता है। तो जो जानकारी आज मैं आपको देने वाला हूँ वो जानकारी आपको बहुत ही हेल्प करेगी आगे आने वाले दिनों में अगर आप इलेक्ट्रॉनिक्स रिपेयरिंग का काम करोगे तो। यहाँ पे देखिए मेरे हाथ में तीन अलग अलग IC है जो कि TDA2030 number का ही है। मैं आपको बताना चाहूँगा कि ये जो TDA2030 number का IC है ये आपको आठ रुपीज़ में भी मिल जाएंगे, पंद्रह रुपीज़ में भी मिल जाएंगे, पच्चीस रुपीज़ में भी मिल जाएंगे, साठ रुपीज़ में भी मिल जाएंगे, पचास रुपीज़ में भी मिल जाएंगे और इससे भी ज़्यादा कीमत का भी आपको मिल जाएंगे। सभी का नंबर जो है TDA2030 होगा, लेकिन उसका क्वालिटी जो है अलग अलग होगा। अगर आप कम कीमत के अंदर कोई TDA2030 वाला IC खरीदोगे तो उसका परफॉर्मेंस आपको कम देखने को मिलेंगे। अगर आप ज़्यादा पैसा से खरीदोगे तो उसका परफॉर्मेंस आपको ज़्यादा मिलेंगे। लेकिन आज के इस वीडियो में आपको ये जो 20-30 नंबर का IC है, इस IC का सारे जो पिन्स होते हैं वो सारे लेग्स के बारे में जानकारी देने वाला हूँ। टोटल पांच लेग्स होते हैं TDA2030 के अंदर। तो मैं यहाँ पे एक सर्किट डायग्राम ड्रॉ करके आपको समझाने की कोशिश करूंगा ये आखिर ये हमारा TDA2030 IC को चेकिंग कैसे किया जाता है और हमारे सर्किट के अंदर जब इसको इंस्टॉल किया जाता है तो उसके अंदर जो कनेक्शन लगे होते हैं वो कौन सा कनेक्शन किसके साथ होती है वो सारी जानकारी मैं आज के इस वीडियो में दूंगा। तो इसके लिए मैं यहाँ पे इसे अपने पेपर और पेन लेके एक 20-30 IC को यहाँ पे ड्रॉ करता हूँ। यहाँ पे देखिए मैंने एक TDA2030 number का IC को मैंने ड्रॉ करा हूँ जिसका नंबर है एक दो तीन चार पाँच, यानी कि पाँच टोटल लेग्स है। एक नंबर पिन हमारा किस लिए इस्तेमाल किया जाता है इसको जानने से पहले मैं आपको लास्ट में से बताता हूँ। पाँच नंबर पिन से हमारा ये जो पाँच नंबर पिन होता है दोस्तों, ये पाँच नंबर पिन हमारा पॉजिटिव पावर सप्लाई के लिए इस्तेमाल किया जाता है। यहाँ पे देखिए जब भी आप किसी भी होम थिएटर के अंदर इस IC को चेक करने जाओगे, अगर आपके होम थिएटर्स के अंदर साउंड वगैरह आपको देखने को नहीं मिल रहा है और आपको ये टेस्टिंग करना है एक एक करके कि कौन सा IC हमारा खराब हुआ है, तो आपको कैसे पता चलेगा। और लास्ट में आपको और एक चीज़ बताऊंगा कि ये जो 20-30 IC जो हीट होती है, ये 20-30 IC कितने टेम्परेचर तक हीट होने के बाद खराब हो जाती है और कितने टेम्परेचर तक ये हमारा सही से काम करती है, ये भी जानकारी आज आप इस वीडियो के अंदर देने वाला हूँ, जो कि आपको किसी भी वीडियो में नहीं बताया होगा।
तो हम पाँच नंबर जो हमारा पिन है, अगर हम इस साइड हम घुमाएंगे तो यहाँ पे देखिए एक दो तीन चार पाँच, यानी कि ये जो हमारा पिन है दोस्तों यहाँ पे ये वाला पिन हमारा पॉजिटिव पावर सप्लाई के लिए इस्तेमाल की जाती है, जो कि आपको मिल जाएंगे 12 वोल्ट से लेकर 18 वोल्ट आपको यहाँ से मिलेंगे, जो कि पॉजिटिव पावर सप्लाई होंगे। तो अगर किसी भी होम थिएटर का सर्किट को ऊपर टेस्टिंग करने जाओगे तो आपको ये पता लगाना हो कि ये जो हमारा पाँच नंबर जो पिन है, इस पिन के अंदर हमें मिलना चाहिए 12 वोल्ट से लेकर 18 वोल्ट के अंदर, जो कि पॉजिटिव में होंगे। ये हमारा पाँच नंबर पिन हो गया। उसके बाद आती है हमारा चार नंबर पिन, जो कि ये वाला होती है। नीचे जो आप देख रहे होंगे ये वाला हमारा पिन, जो हम अगर इस तरीके से पकड़ेंगे तो ये वाला जो पिन होता है हमारा, ये हमारा होती है चार नंबर पिन, ये वाला। तो ये वाला पिन हमारा होती है आउटपुट के लिए, यानी कि ये पिन हमारा आउटपुट जो स्पीकर्स होते हैं वो स्पीकर्स के लिए इस्तेमाल की जाती है। इसके साथ हमारा जो आउटपुट का स्पीकर है दोस्तों, वो स्पीकर इस चार नंबर पिन के साथ लगे होते हैं और बीच में एक सेफ्टी के लिए यहाँ पे रेजिस्टेंस भी लगाया जाता है, जो कि 22 ओम्स का होती है। तो यहाँ से होते हुए ये जो हमारा पिन है ये हो गया हमारा आउटपुट के लिए। तो आपको सीधा सीधा पता चल जाएगा कि हमारे इस लाइन पर यानी कि इस पिन पर हमें पॉजिटिव 12 वोल्ट से लेकर 18 वोल्ट मिलना चाहिए और ये हमारा हमारा पिन जो है हो गया हमारा आउटपुट के लिए। उसके बाद बात आती है तीन नंबर पिन। तो ये जो तीन नंबर पिन है दोस्तों, ये पिन नंबर भी पावर सप्लाई के लिए इस्तेमाल की जाती है, लेकिन ये जो पिन होती है दोस्तों, ये पिन हमारा माइनस यानी कि नेगेटिव सप्लाई के लिए इस्तेमाल की जाती है। तो यहाँ पे हमें कितना वोल्टेज मिलना चाहिए, यहाँ पर भी दोस्तों हमारे 12 वोल्ट से लेकर 15 वोल्ट तक हमें यहाँ पे माइनस वोल्टेज मिलना चाहिए, तभी हमारा ये आईसी सही से वर्क करेगा। अगर हमारे इस आईसी के तीन नंबर पिन पर माइनस ट्वेल्व वोल्ट से लेकर पंद्रह वोल्ट और पाँच नंबर पिन पे हमारा प्लस ट्वेल्व वोल्ट से लेकर अट्ठारह वोल्ट अगर नहीं मिलेगा तो ये आईसी हमारा सही से काम नहीं करेगा। इसका मतलब ये हुआ कि जब भी आप कोई भी किसी भी होम थिएटर का पीसीबी को रिपेयर करने जाओगे, सबसे पहले आपको तीन नंबर पिन और चार नंबर पिन पे जो सप्लाई है वो सप्लाई आपको चेक करना पड़ेगा। मैं आपको बता देना चाहूँगा कि अगर आप इस आईसी का ये वाला डायग्राम download करना चाहते हो तो नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने अपने वेबसाइट का लिंक दिया हूँ, जहाँ पे आपको ये जो आईसी है इस आईसी का सारे जानकारी ब्लॉक डायग्राम के साथ आपको मिल जाएंगे। वहाँ पे जाके आप इसको download करके प्रैक्टिस कर सकते हो। उसको टेस्टिंग करने का जो सर्किट डायग्राम है, छोटा सा जो मिनी एम्पलीफायर आप घर बैठे बना सकते हो उस बीस तीस आईसी के जरिए, वो सर्किट भी आपको हमारे वेबसाइट पर मिल जाएंगे। नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है। उसके साथ ही साथ अगर आप जाके गूगल पर सर्च करोगे dipelectronicslab.com, वहाँ से भी आपको मिल जाएंगे। तो हमारा चार, पाँच और तीन नंबर पिन का जो Working Process है हमें पता चल गया है। उसके बाद हमारा एक और दो नंबर पिन बच रहा है। एक नंबर और दो नंबर पिन है दोस्तों, ये किस लिए काम पे आता है ये भी मैं आपको बता देता हूँ। एक नंबर पिन है दोस्तों, ये नॉन इन्वर्टिंग इनपुट के लिए इस्तेमाल की जाती है। एक नंबर पिन हमारा किस लिए इस्तेमाल की जाती है, नॉन इन्वर्टिंग इनपुट।
और दो नंबर पिन है दोस्तों, ये दो नंबर पिन हमारा इस्तेमाल की जाती है इन्वर्टिंग इनपुट के लिए। और ये जो दो शब्द मैंने बताया हूँ, इन्वर्टिंग इनपुट और नॉन इन्वर्टिंग इनपुट, ये दोनों के दोनों जो काम करती है वो ऑप एम्प के अंदर काम करती है। अगर आपको जानना है कि इन्वर्टिंग इनपुट और नॉन इन्वर्टिंग इनपुट क्या होती है तो आपको जानकारी लेना पड़ेगा ऑप एम्प के बारे में। मैंने इसके ऊपर पहले ही एक वीडियो बना कर रखा हूँ, नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे और ऊपर आई बटन पर भी आपको मिल जाएंगे कि, कि ऑप एम्प कैसे काम करती है और ऑप एम्प को क्यों इस्तेमाल की जाती है इस आईसी के अंदर। उसके अंदर ही आपको नॉन इन्वर्टिंग इनपुट और इन्वर्टिंग इनपुट क्या होती है ये भी आपको पता चल जाएगा। जो हमारे इस सर्किट के अंदर इनपुट करता हूँ, जो पॉजिटिव और जो लेफ्ट और राइट का जो सिग्नल इनपुट करता हूँ, उसी सिग्नल को दोस्तों इस इन्वर्टिंग और नॉन इन्वर्टिंग के जरिए ही इसके अंदर इन इंसर्ट की जाती है। इसके लिए हमें ऑप एम्प का जो सर्किट होता है उस सर्किट को इस्तेमाल की जाती है। तो मैं आपको एक ही रिक्वेस्ट करूंगा कि इन्वर्टिंग और नॉन इन्वर्टिंग इनपुट के लिए ज़्यादा जानकारी आप प्राप्त करने के लिए आपको ऑप एम्प के बारे में जानकारी लेना पड़ेगा, जो कि मैंने पहले ही वीडियो बता दिया हूं। तो इस डायग्राम के जरिए दोस्तों आपको ये चीज़ तो पता चल गया है कि हमें इस आईसी को अगर सही से काम कराना है और हमें सही से टेस्टिंग करना है किसी भी सर्किट के अंदर, तो किस किस तरीके से हमें टेस्ट करना है और कौन सा पिन किस लिए इस्तेमाल की जाती है। अब हमारे बात आ जाती है कि ये आईसी बहुत ही ज़्यादा हीट क्यों हो जाती है और इसका पावर रेटिंग क्या है। देखिए, मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर आप किसी भी होम थिएटर के अंदर ये वाला आईसी लगाते हो तो पीछे से भी आपको हीट महसूस होती है और अंदर से भी जो हीट सिंक लगे होते हैं ये वाला हीट सिंक भी बहुत ही ज़्यादा गर्म हो जाती है। तो मैं आपको बताना चाहूँगा, अगर आपका ये हीट सिंक माइनस चालीस डिग्री से लेकर प्लस एक सौ पचास डिग्री सेंटीग्रेड तक ये हीट हो रही है तो आपका आईसी बिल्कुल सही है, कोई भी खराब नहीं है। लेकिन 150 से ज़्यादा अगर आपका ये टेम्परेचर यहाँ से देखने को मिल रही है तो इसका मतलब ये हुआ कि आपका आईसी खराब हो चुका है। तो आज के बाद जब भी आप कोई भी आईसी को बदलोगे, आईसी को बदलने से पहले एक बार आप हीट सिंक का टेम्परेचर भी चेक कर लीजिएगा। और यहाँ पे जो तीन आईसी लगे हुए हैं, अगर तीन, चार, पाँच, छः जितने भी आईसी लगे हुए हैं उसको एक एक करके उसका टेम्परेचर चेक करिएगा कि कौन सा आईसी का टेम्परेचर 150 डिग्री से ज़्यादा है और 40 डिग्री से कम है, यानी कि माइनस चालीस डिग्री से कम है, तो आपको पता चल जाएगा। हालांकि माइनस जो 40 डिग्री टेम्परेचर होता है वो मेजरमेंट करके आपको नहीं पता चलेगा, अगर आप बहुत ही हिमालय में रहता हो तब आपको पता चलेगा। लेकिन हमारे अगर रूरल एरिया हुआ तो आपको जब माइनस टेम्परेचर देखने को नहीं मिलेंगे। लेकिन जो पॉजिटिव यानी कि जो प्लस टेम्परेचर होती है 150 डिग्री से ज़्यादा अगर आपको मिले यहाँ से, तो उस आईसी को आपको रिप्लेसमेंट करना पड़ेगा। और 150 डिग्री का सेल्सियस तभी होते हैं जब आईसी अंदर से खराब हो जाती है, हीट हो, तभी होती है। और एक बात मैं आपको बताना चाहूँगा कि हमारा ये जो बीस तीस आईसी होते हैं दोस्तों, इसका मैक्सिमम जो आउटपुट पावर रेटिंग हो, होती है वो 20 वाट होती है। लेकिन अगर आप इस बीस तीस आईसी को आठ रुपीज़ में परचेस करोगे, आठ रुपीज़ या दस रुपीज़ या पंद्रह रुपीज़ में, तो उसके अंदर से आपको लगभग 10 से 15 वाट ही आउटपुट मिलेंगे।
लेकिन अगर आपको ओरिजिनल मिल रही है मार्केट से पचास साठ रुपीज़ के अंदर एक आईसी, तो वो आईसी लगा दोगे तो आपको प्रॉपर ट्वेंटी वाट का आउटपुट देखने को मिलेंगे। तो ये था दोस्तों बीस तीस आईसी के बारे में टोटल जानकारी। और मैंने इस वीडियो को शुरुआती दौर में क्या बताया कि अगर आपने इस वीडियो को आखिर तक देख लिया तो आप किसी भी होम थिएटर के पीसीबी को बहुत ही चुटकियों में रिपेयर कर पाओगे जिसके अंदर बीस तीस आईसी लगे हुए हो। ये भी मैं आपको क्लियर कर देता हूँ। मैं आप लोगों को जानकारी दिया कि इस TDA2030 IC का एक नंबर पिन, दो नंबर, तीन, चार, पाँच, टोटल पाँच पिन होती है और पांच पिन किस लिए इस्तेमाल की जाती है। तो जब आप किसी भी होम थिएटर को रिपेयर करने जाओगे तो आपको ये वाला फॉर्मूला को अप्लाई करना पड़ेगा। सबसे पहले तो आपको यहाँ पे पाँच नंबर पिन पे प्लस पॉजिटिव ट्वेल्व वोल्ट से लेकर प्लस अट्ठारह वोल्ट आपको मेजरमेंट करना पड़ेगा। अगर मिल जाए तो बहुत ही अच्छी बात है, अगर नहीं मिले तो आपको यहाँ पे पावर सप्लाई लेकर आना पड़ेगा। उसके लिए आपको पावर सप्लाई सेक्शन को चेक करना पड़ेगा। उसके बाद अगर तीन नंबर पिन पे माइनस ट्वेल्व वोल्ट से लेकर माइनस पंद्रह वोल्ट ना आए तो भी आपको चेक करना पड़ेगा पावर सप्लाई सेक्शन को। उसके बाद यहाँ पे जो आउटपुट होती है चार नंबर पिन, यहाँ पे आपको टच करके देखना होगा कि यहाँ से आउटपुट हो रही है कि नहीं। उसके बाद अगर आउटपुट में अगर नहीं मिल रहा है तो इसका मतलब इनपुट पे कोई गड़बड़ी होगी। तो इसके लिए आपको इनपुट के अंदर जो हम इनपुट करता हूँ, चाहे ब्लूटूथ के जरिए सिग्नल इनपुट करता हूँ या ऑक्स केबल के जरिए इनपुट करता हूँ, तो वहाँ पे आपको टच करके देखना होगा कि टच करने के बाद हमारा आउटपुट से कोई भी वोल्टेज वगैरह या कोई भी सिग्नल वगैरह मिल रहा है कि नहीं। अगर हमें ये सारे चीज़ सही मिले तो इसका मतलब कंफर्म हो चुका है कि हमारा आईसी बिल्कुल सही है। तो इस प्रोसेस को फॉलो करते हुए आप किसी भी होम थिएटर का पीसीबी यानी सर्किट को बहुत ही चुटकियों में रिपेयर कर पाओगे इस प्रोसेस के जरिए। तो मुझे आशा है कि दोस्तों आपको ये वीडियो बहुत ही पसंद आया। अगर पसंद आया तो लाइक जरूर कर दीजिएगा और इसी प्रकार के वीडियोस को आगे आने वाले दिनों में अगर आप देखना चाहते हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके जुड़े रहिएगा। और अगर आप इस सर्किट को परचेस करना चाहते हो तो नीचे डिस्क्रिप्शन में हमारा ऑनलाइन स्टोर का लिंक दिया हुआ है, वहाँ पे जाके आप परचेस कर सकते हो। और ये जो बीस तीस आईसी है दोस्तों, ये भी बीस तीस आईसी अगर आपको ओरिजिनल परचेस करना है पचास रुपीज़ वाला, वो भी आपको मिल जाएंगे। नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है। और अगर आपको इस सर्किट के बारे में या इस आईसी के बारे में सिर्फ और सिर्फ जानकारी लेना है, आपको खरीदना नहीं है, तो इस वीडियो के ऊपर जो आपको व्यू प्रोडक्ट ऑप्शन मिलेगा उसके ऊपर क्लिक करके इसके बारे में सारी जानकारी ले सकते हो। तो आज के इस वीडियो में इतना ही दोस्तों, हम फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए उसी ऑल the best.